जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज का ही वह दिन था जब पूरे देश में आपातकाल लगा था। इंदिरा गांधी की सरकार में लगाई गई इमरजेंसी देश के इतिहास का वह काला पन्ना है जब सभी के जीवनाधिकार पर कब्जा हो चुका था।
दोस्तों 25 जून 1975 की वो तारीख जब आधी रात को देश में आपातकाल की घोषणा की गई, जिसके कारण लोकतंत्र के इतिहास में इस दिन को काला दिन माना जाता है। यही वो दिन था जब तत्कालीन राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत इंदिरा गांधी की सरकार की सिफारिश पर आपातकाल की घोषणा की थी। देश में आपातकाल लग चुका है, इसका ऐलान खुद प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने रेडियो पर किया। अगली सुबह यानी 26 जून को इंदिरा गांधी ने सुबह सुबह रेडियो पर देशवासियों को आपातकाल के बारे में जानकारी दी। भारत के इतिहास में ये काफी विवादास्पद विषय रहा है। आपातकाल लागू करने के पीछे कई वजहें बताई जा रही है। इसमें मुख्य कारण था राजनीतिक अस्थिरता। इस राजनीति की अस्थिरता की शुरुआत उस वक्त हुई जब इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 12 जून 1975 को इंदिरा गांधी को चुनावी धांधली का दोषी पाया और उन्हें छह साल के लिए किसी भी चुने हुए पद पर आसीन होने से वंचित कर दिया। इस फैसले के बाद देश भर में विरोध प्रदर्शन और राजनीतिक तनाव बढ़ गया। इंदिरा गांधी और उनकी सरकार ने दावा किया कि देश में गहरी अशांति और आंतरिक अस्थिरता है और जिसके चलते राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है। इसी कारण से उन्होंने आपातकाल की घोषणा की, जिससे वे बिना किसी विधायी और न्यायिक हस्तक्षेप के सरकार चला सके। आपातकाल का वो काला दौर था जब सरकार ने तमाम विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार किया, प्रेस पर सेंसरशिप लगाई गई और नागरिक स्वतंत्रताओं को सीमित किया गया। आरएसएस समेत 24 संगठनों पर बैन लगा दिया गया। इसके अलावा इंदिरा गांधी की सरकार ने देश में व्यापक सामाजिक और आर्थिक सुधारों की शुरुआत की, जिसमें जबरन नसबंदी और स्लम क्लियरेंस जैसे कठोर उपाय शामिल थे। कई इतिहासकारों का मानना है कि आपातकाल का उपयोग इंदिरा गांधी ने अपनी सत्ता को मजबूत करने और विरोधी आवाजों को दबाने के लिए किया। यह घटना भारतीय लोकतंत्र पर एक गहरा आघात थी और इसने देश के राजनीतिक इतिहास में एक गहरी छाप छोड़ी थी। बहरहाल आज तक के इतिहास की यह सबसे बड़ी घटना थी जिसका खामियाजा कांग्रेस की सरकार को 1977 में भुगतना पड़ा। 1977 में नवगठित जनता पार्टी ने वन is to one के फॉर्मूला के तहत एकजुट होकर कांग्रेस को परास्त किया, जिससे इंदिरा गांधी सरकार का पतन हुआ और रायबरेली से खुद इंदिरा गांधी चुनाव हार गई और मोरारजी देसाई देश के पीएम बने। देश में आपातकाल के खिलाफ विपक्ष एकजुट होना शुरू हो गया। विपक्ष के कई बड़े नेता जेल में थे, वहीं कुछ नेताओं ने बाहर इंदिरा सरकार के खिलाफ रणनीति बनाना शुरू कर दी। विपक्ष के नेताओं ने राष्ट्रपति भवन पर धरना दिया था और देशव्यापी सभाएं और प्रदर्शन किए थे। इंदिरा गांधी ने आपातकाल हटाने के बाद 1977 में चुनाव करा थी ताकि वो लोकतंत्र समर्थक दे सके, लेकिन इंदिरा की सारी कोशिशें नाकाम रह गई। उन्नीस में नवगठित जनता पार्टी ने वन इस टू वन के फॉर्मूला के तहत एकजुट होकर कांग्रेस को परास्त किया था, जिससे इंदिरा गांधी हाशिए पर चली गई थी। रायबरेली से खुद इंदिरा गांधी चुनाव हार गई और मोरारजी देसाई देश के पीएम बने। आजादी के 30 साल बाद ये पहली गैर कांग्रेसी सरकार थी जो कि तत्कालीन कांग्रेस के लिए करारा जवाब माना जाता है। INBCN news के लिए मनीष टिमरी की रिपोर्ट।